Good morning students. Students, आज हम करने जा रहे हैं हमारे tenses की अगली कड़ी में Present Continuous Tense। Last video में हम लोगों ने सिंपल प्रेजेंट टेंस किया था और उसी का ही नेक्स्ट है Present Continuous Tense। देखो बच्चों, प्रेजेंट, प्रेजेंट का मतलब क्या होता है? वर्तमान, अभी। ओके, कंटिन्यूस का मतलब क्या होता है? लगातार, यानी कि अभी जो काम लगातार। आपको ऊपर उसके हेडिंग से ही क्लियर हो रहा है कि क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे। प्रेजेंट मीन्स अभी, कंटिन्यूस मीन्स लगातार। ठीक है, अब हम Present Continuous Tense के यूज़ देखेंगे कि कहाँ कहाँ इसका यूज़ हम कर सकते हैं। फर्स्ट यूज़ देखिए, सबसे पहले Present Continuous Tense का यूज़ उन कार्यों, एक्शंस को बताने के लिए होता है जो बोलते समय जारी हों, लगातार हो रहे हों, अभी जो स्टार्ट तो हो चुके हैं पर समाप्त नहीं हुए हैं। समझे कुछ? देखो बच्चों, जैसे मैंने अभी तुम्हें पढ़ाना शुरू कर दिया है लेकिन ख़त्म तो नहीं हुआ है ना, अभी पढ़ाना ओवर तो नहीं हुआ। जो काम शुरू तो हो चुका है लेकिन अभी समाप्त नहीं हुआ है। जैसे I am teaching you English, पढ़ाना शुरू कर दिया, ख़त्म हुआ नहीं है। इट मीन्स अब मैं बोल रही हूँ तो ये काम हो रहा है। You are watching my video, आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, यानी कि देखना तो शुरू कर दिया है लेकिन अभी आप देख रहे हैं, यानी अभी जो काम लगातार हो रहा है। It means an action going on at the time of speaking. It means क्या होगा? An action going on at the time of speaking. Okay, second use देखिए आप इसका, टू एक्सप्रेस नियर फ्यूचर। निकट भविष्य बताने के लिए हम Present Continuous Tense का यूज़ करते हैं, यानी कि जो काम, अ, थोड़े ही टाइम में हम लोगों ने अपनी जो प्लानिंग कर रखी है, जो प्रोग्राम हम लोगों ने तय कर रखा है, उसको बताने के लिए भी हम Present Continuous Tense का यूज़ करते हैं। देखिए example I have, uh, written here, we are going Jaipur next week, कि हम नेक्स्ट वीक जयपुर जा रहे हैं। Second example, I am going to start a new business next Monday, कि हमारा प्रोग्राम फिक्स है, प्लानिंग तय की गई है कि मैं नेक्स्ट मंडे को अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट करने जा रही हूँ या जा रहा हूँ। तो इन दो चीज़ों को क्लियर हो चुका है कि अब जब हमें ये चीज़ें बतानी हो तो हम कौन सा टेंस यूज़ करेंगे, Present Continuous Tense। Okay, Third, to tell current trend, यानी कि करंट अभी जो कुछ चल रहा है वो बताने के लिए भी हम लोग प्रेजेंट Continuous Tense का यूज़ करते हैं। जैसे इन दिनों क्या हो रहा है, corona patients are increasing in these days, इन दिनों में लगातार बढ़ रहे हैं। वो तो कल भी बढ़ रहे थे, आज भी बढ़ रहे हैं, और उम्मीद है कि शायद ये काम और फास्ट इंक्रीजिंग का जो काम है, ये पेशेंट्स की जो, अ, नंबर ऑफ़ पेशेंट्स है ये शायद बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जाएँगे, है ना। तो इसे बताने के लिए भी हम प्रेजेंट Continuous Tense यूज़ करते हैं। जैसे आवर पॉपुलेशन इज़ इंक्रीजिंग, हमारी जनसंख्या बढ़ रही है, कोई अभी थोड़ा बढ़ रही है, ये तो कल भी बढ़ रही थी, आज भी बढ़ रही है और कल भी बढ़ेगी, है ना। तो इन चीज़ों को बताने के लिए हम प्रेजेंट Continuous Tense का यूज़ करते हैं। यस स्टूडेंट, नेक्स्ट यूज़ देखो इसका। इस टेंस का यूज़ अस्थायी कार्य, टेम्परेरी एक्शन। अस्थायी कार्य मतलब जो कार्य अस्थायी नहीं है, स्टेबल नहीं है, निश्चित नहीं है, उसको बताने के लिए भी होता है, जो कि बोलते समय नहीं हो रहे होते। जैसे कि मानो मैं आपको कहूँ इस समय, इस समय मैं पढ़ा तो रही हूँ आपको इंग्लिश, लेकिन मैं आपको कह रही हूँ कि इन दिनों मैं बुद्ध पढ़ रही हूँ, लेकिन अभी तो नहीं पढ़ रही हूँ ना, अभी तो मैं तुमको पढ़ा रही हूँ, लेकिन मुझे जब भी समय मिलता है मैं अपनी एक बुक पढ़ती हूँ, है ना। तो इसको बताने के लिए भी हम प्रेजेंट Continuous Tense का यूज़ करते हैं। देखिए दोबारा से, इस टेंस का यूज़ हम टेम्परेरी एक्शंस के लिए भी करते हैं जो कि एट प्रेजेंट अभी बोलते समय नहीं हो रहे होते, लेकिन ये कार्य वर्तमान में जारी है, हो रहे हैं। एग्जाम्पल देखिए, I am learning English in these days, इन दिनों मैं इंग्लिश सीख रही हूँ। Nitesh is reading the Gita, Nitesh Gita पढ़ रहा है। जब मैं बोल रही हूँ हो सकता है नितेश गीता नहीं पढ़ रहा हो, लेकिन सुबह शाम जब भी उसे समय मिलता है वो गीता पढ़ रहा है, पढ़ रहा है या पढ़ता है। तो इसको बताने के लिए भी हम प्रेजेंट Continuous Tense का यूज़ करते हैं। बच्चों, जब हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हैं, अ, या जब हमारा टेंथ और इलेवेंथ का जब एग्ज़ाम होता है नाइन्थ में, तब हमें, अ, फिलिंग द गैप्स क्वेश्चन आता है, हमें गैप्स फिल करने होते हैं और कई बार हम कंफ्यूज भी हो जाते हैं टेंस को फिलअप करने में कि कौन सी, अ, फॉर्म ऑफ वर्ब आएगी। तो उसके लिए मैं कुछ आपको क्लूज दे रही हूँ। यहाँ पे समय सूचक शब्द हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में सिंपल प्रेजेंट टेंस में भी कुछ शब्द बताए थे और कहा था कि जब जैसे ही आप ये वर्ड्स देखो तो वहाँ पे आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करोगे, ठीक है। उसी तरह से प्रेजेंट टेंस कंटिन्यूस में भी यहाँ पे कुछ वर्ड्स हैं, जैसे कि नाउ, नाउ का मतलब अभी, एट प्रेजेंट अभी इसी समय, एट द मोमेंट इसी क्षण, टुडे आज, This morning, this evening, still, nowadays, these days. ये कुछ ऐसे शब्द हैं जैसे ही आप इनको अपने क्वेश्चन में देखते हैं तो आपको आपके माइंड में जल्दी से क्लिक हो जाता है कि ये प्रेजेंट Continuous Tense है, ये समय सूचक शब्द इसी टेंस में यूज़ किए जाते हैं। जैसे ही बच्चों आप इन वर्ड्स को देखेंगे अपने एग्ज़ाम में तो आपको, अ, फट से याद आ जाना है कौन सा टेंस है ये, Continuous Tense। आगे हम स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि वर्ब कौन सी यूज़ होगी। वर्ब्स जो Continuous Tense में यूज़ नहीं होती हैं, देखिए सी, सी मीनिंग मीन्स क्या होता है, देखना। लेकिन अगर हम बोलते हैं जैसे कि आई सी अ पिक्चर, ये तो सही है, मैं एक पिक्चर देखती हूँ। लेकिन अगर मैं बोलूँ कि I am seeing a picture तो ये रॉन्ग है, क्योंकि I N G लगते ही इसका मीनिंग चेंज हो जाता है। जैसे बच्चों देखो, the doctor is seeing the patient, doctor patient को चेक कर रहा है, तो ये सही है, यानी कि वहाँ से जांच करना हो जाता है। हियर माने सुनना, ये एक वर्ब है, जैसे कि आई हियर ए सॉन्ग, मैं एक गीत सुनती हूँ, लेकिन हियरिंग जो कोर्ट में सुनवाई होती है उसका मतलब यहाँ पे ये हो जाता है। फिर देखिए बिलीव, बिलीव का मतलब क्या होता है, विश्वास। अगर मैं बोलूँ कि आई बिलीव इन गॉड तो, तो ये सही है, लेकिन I am believing in God ये रॉन्ग है, तो यहाँ पे I N G नहीं लगता है। ये ऐसी भावनाएं हैं, हमारी फीलिंग्स हैं, हमारी स्टेट ऑफ माइंड है, इनको जो, अ, शो करती हैं। वांट है, विश है, dislike, hate, love, hope, imagine, बहुत सारी ऐसी हैं जो मैं यहाँ ले-, नहीं लिख रही हूँ लेकिन बोल रही हूँ आपको। अ, इमेजिन, रिफ्यूज़, फॉरगिव, डिज़ायर, इनके आगे हम I N G नहीं लगाते हैं। फिर देखिए पजेस, बिलोंग, हैव, ये जो, अ, शब्द हैं, ये वर्ब्स हैं, ये अधिकार प्रदर्शित करने वाली यानी पोजीशन दिखा रही हैं, हमारे पास कोई चीज़ है। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, this horse belongs to me, this horse belongs to me, belongs मतलब ये घोड़ा मुझसे संबंधित है, यानी कि ये घोड़ा मेरा है। या, अ, ही possesses a vast area of land, वो पजेस करता है, यानी कि उसके पास एक ज़मीन का बहुत बड़ा सारा क्षेत्र उसके अधिकार में है। तो पजेस और बिलोंग अधिकार को दिखा रही हैं, लेकिन इनके आगे I N G नहीं लगता है, ये हमें ध्यान रखना है। फिर देखिए forget, think, know, remember, understand, ये ऐसी सपोज, अ, ऐसी वर्ब्स हैं जिनके आगे भी हम I N G use नहीं करते हैं। जैसे कि आई फॉरगेट हर नेम, ये तो सही है, लेकिन अगर मैं बोलूँ I am forgetting her name तो ये इनकरेक्ट है, ये सही नहीं है। तो ये हमें ध्यान रखना है कि अगर आपके फिलिंग द ब्लैंक्स में कुछ ऐसी वर्ब्स आ जाती हैं, Continuous Tense हो, लेकिन उसमें हम ये I N G use नहीं करेंगे इन वर्ब्स के साथ में। ये आपको ध्यान में रखना है, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपके काम भी आता है। ठीक है बच्चों।